नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने अधिकारियों के साथ की सरकारी कामकाज की समीक्षा। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने राज्य के सरकारी कामकाज को लेकर उच्च स्तरीय बैठक की। इस दौरान उन्होंने कई अहम दिशा निर्देश जारी किए। सीएम के निर्देश के बाद अब राज्य सरकार के विभागीय सचिव योजनाओं की समीक्षा जिलों में जाकर करेंगे। इसके अलावा सीएम ने पुलिस अधिकारियों को भी कई दिशा निर्देश दिए हैं। बता दें, Jharkhand सरकार के विभागीय सचिव अब जिलों में जाकर योजनाओं की समीक्षा करेंगे। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने गुरुवार को राज्य सरकार के कामकाज को लेकर हाई लेवल बैठक के दौरान यह निर्देश दिया है। Jharkhand मंत्रालय में हुई बैठक में राज्य के विभिन्न जिलों के उपायुक्त, वरीय पुलिस अधीक्षक एवं पुलिस अधीक्षकों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से विधि व्यवस्था, जोहार पोर्टल, मुख्यमंत्री सूखा राहत फंड वितरण, आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार के तहत आवेदनों की स्थिति, रेवेन्यू कलेक्शन, सुओ मोटो मोटोशन प्रणाली इत्यादि की समीक्षा हुई। समीक्षा के दौरान मुख्यमंत्री ने सभी अधिकारियों को कई महत्वपूर्ण दिशा निर्देश दिए हैं। इस मौके पर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने अधिकारियों को राज्य सरकार द्वारा संचालित सभी योजनाओं का लाभ आम आदमी तक हर हाल में पहुंचे, इसे सुनिश्चित करने को कहा। Jharkhand में 23 जनवरी से मौसम का मिजाज बदलेगा। मौसम विभाग की माने तो 22 जनवरी तक स्थिति ऐसी ही रहेगी। 22 जनवरी को राज्य के उत्तरी एवं निकटवर्ती मध्य भागों में सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आंशिक बादल छा सकते हैं। शेष भागों में आसमान मुख्यतः साफ रहेगा, मौसम शुष्क रहेगा। 23 एवं 24 जनवरी को सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आसमान मुख्यतः साफ रहेगा, मौसम शुष्क रहेगा। वहीं पश्चिमी विक्षोभ के कारण मंगलवार को भी आकाश में बादल छाए रहे, ऐसी ही स्थिति 22 जनवरी तक रहेगी। इसके बाद आकाश साफ होने का अनुमान है। इसके बाद न्यूनतम तापमान थोड़ा गिर सकता है। आकाश में बादल छाए रहने से सुबह में कोहरा और धुंध रहेगा। Jharkhand में हर घर नल जल योजना 2024 तक होगी पूरी। Jharkhand मंत्रालय स्थित सभागार में राज्य में संचालित जल जीवन मिशन एवं स्वच्छ भारत मिशन के कार्य प्रगति की समीक्षा बैठक की अध्यक्षता मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने की। इस अवसर पर केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत भी उपस्थित रहे। बैठक में मुख्यमंत्री ने कहा कि वर्तमान राज्य सरकार के गठन के पहले तक Jharkhand में केवल 3.45 लाख घरों में नल से जल उपलब्ध हो पाया था। सरकार के पिछले तीन साल में चौदह पॉइंट एक दो लाख परिवारों को हर घर नल से जल के तहत जोड़ा गया, यानी अब तक लगभग राज्य के सत्रह पॉइंट पाँच सात लाख अट्ठाईस प्रतिशत ग्रामीण परिवार तक नल से जल पहुंचाया जा रहा है। मुख्यमंत्री श्री सोरेन ने कहा है कि Jharkhand राज्य के 630 गांव, 105 ग्राम पंचायत तथा एक प्रखंड को शत प्रतिशत हर घर नल से जल के साथ आच्छादित किया जा चुका है।
पलामू टाइगर रिजर्व के आठ गांवों को फिर से बसाया जाएगा। पलामू टाइगर रिजर्व के आठ गांवों के पुनर्वासित करने का प्रस्ताव पीटीआर प्रबंधन ने नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को भेज दिया है। ग्राम सभा के माध्यम से पुनर्वासित करने के लिए मिले प्रस्ताव के आधार पर ऐसा किया गया। एनटीपीसी की स्वीकृति मिलने के बाद पुनर्वास की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। जानकारी देते हुए पीटीआर के डिप्टी डायरेक्टर कुमार आशीष ने बताया है कि पीटीआर के क्षेत्र में जंगल क्षेत्र में पड़ने वाले गांव को पुनर्वासित करने की सरकार की योजना है, ताकि वन एवं वन प्राणियों के संरक्षण एवं संवर्धन में कोई अवरोध नहीं हो सके। पुनर्वासित होने वाले गांव में सभी लोगों की सहमति अनिवार्य होगी। पलामू में पुलिस नक्सली मुठभेड़। नक्सल प्रभावित पलामू के मनातू थाना क्षेत्र के मिटार पिकेट के नज़दीक बिसराव जंगल में गुरुवार सुबह सीआरपीएफ और टीएसपीसी उग्रवादियों के बीच मुठभेड़ हो गई। दोनों ओर से करीब 150 राउंड से ज़्यादा गोलियां फायरिंग हुई। पुलिस की ताबड़तोड़ फायरिंग देखकर नक्सली मौके से भाग गए। मिटार पिकेट चतरा जिले की सीमा के नज़दीक है। सीआरपीएफ को गुरुवार सुबह करीब छह बजे टीएसपीसी के उग्रवादियों के मूवमेंट की जानकारी मिली, जिसके बाद सीआरपीएफ की एक बटालियन ने पुलिस के साथ मिलकर सर्च अभियान शुरू किया। इस दौरान सीआरपीएफ और नक्सलियों में मुठभेड़ हो गई। दोनों ओर से जमकर फायरिंग हुई है। सुखाड़ का लाभ लेने वाले किसान पैक्स में नहीं बेच सकेंगे धान। मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत योजना का लाभ उठाने वाले कृषक अगर पैक्स यानी धान अधिप्राप्ति केंद्र पर धान बेचते हैं तो उन पर कार्रवाई होगी। साथ ही वे दोहरा लाभ नहीं उठा सकेंगे। इसके लिए कसमार सीओ प्रदीप कुमार शुक्ला ने पैक्स संचालकों को दिशा निर्देश जारी कर दोहरा लाभ उठाने की कोशिश करने वाले कृषकों पर नजर रखने को कहा। सीओ ने कहा है कि खरीफ विपणन मौसम वर्ष 2022-23 में 15 दिसंबर 2022 से धान अधिप्राप्ति का कार्य चल रहा है। किसानों को धान बिक्री की राशि पीएफएमएस के माध्यम से उनके बैंक खाते में भेजी जा रही है। यह निर्देश दिया गया है कि पैक्स के माध्यम से धान बिक्री करने वाले किसानों की राशि भुगतान से पूर्व इस बात की निगरानी नितांत आवश्यक है कि संबंधित किसान कहीं सूखा प्रभावित राशि का लाभ तो प्राप्त नहीं कर रहा है। रामगढ़ पहुंची साल खान की मरांग बुरु बचाओ भारत यात्रा। सेंगेल अभियान की पारसनाथ मरांग बुरु बचाओ भारत यात्रा गुरुवार को रामगढ़ पहुंची है। यात्रा के तीसरे दिन जिले के गोला प्रखंड में आयोजित कार्यक्रम में सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष सालखान मुर्मू ने कहा कि पारसनाथ पहाड़ पर आदिवासियों का पहला अधिकार है। इसे बचाने के लिए पूरे आदिवासी को एकजुट होना होगा। आदिवासी समाज को करो या मरो की तर्ज पर आंदोलन करना होगा। जब तक आदिवासियों को पारसनाथ पर मालिकाना हक नहीं मिलता, संघर्ष जारी रहेगा। केंद्र तथा झारखंड सरकार का फैसला आदिवासी अस्तित्व, पहचान, हिस्सेदारी पर आघात हमला है। राष्ट्रव्यापी मरांग बुरु बचाओ भारत यात्रा आंदोलन जारी रहेगा। मौके पर उलेश्वर हेम्ब्रम भी मौजूद थे।
खेलो इंडिया महिला लीग खो खो प्रतियोगिता का समापन। Ranchi में आयोजित खेलो इंडिया महिला लीग राष्ट्रीय जूनियर और सब जूनियर खो खो प्रतियोगिता 2022-23 का समापन हो गया है। समापन समारोह में राज्यपाल ने आयोजन की सराहना की और खिलाड़ियों का हौसला बढ़ाया। बता दें, राज्यपाल रमेश बैस ने खेलो इंडिया के माध्यम से देश के पारंपरिक और विलुप्त हो रहे खेलों को मिल रहे बढ़ावा की सराहना की है। उन्होंने कहा है कि इस प्रयास से एशियाड में कबड्डी को शामिल किया गया। खो खो भी भारत की मिट्टी का खेल है। यह खेल गांव-गांव, शहर-शहर और अमीर गरीब सभी के बीच लोकप्रिय है। इस खेल में गांव की सोधी महक शामिल है और कोई खर्च भी नहीं है। राज्यपाल रमेश बैस ये बातें अल्बर्ट एक्का खो खो स्टेडियम होटवार Ranchi में Jharkhand राज्य खो खो संघ द्वारा आयोजित खेलो इंडिया महिला लीग राष्ट्रीय जूनियर और सब जूनियर खो खो प्रतियोगिता 2022-23 के समापन समारोह को संबोधित करते हुए कही। हजारीबाग के बुढ़वा महादेव में अपराधियों का तांडव। हजारीबाग के बड़का गांव प्रखंड स्थित बुढ़वा महादेव मार्ग में सड़क निर्माण साइट पर अपराधियों ने फायरिंग कर दहशत फैलाने की कोशिश की है। इस दौरान मजदूरों के साथ मारपीट भी किया। वहीं साइट पर खड़ी जेसीबी को क्षतिग्रस्त कर दिया। इस दौरान काम नहीं करने की चेतावनी देते हुए अपराधी फरार हो गए। जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और छानबीन में जुट गई। बड़का गांव थाना प्रभारी ने फायरिंग नहीं होने की बात कही है। देवघर जसीडीह मुख्य मार्ग पर पुलिस वर्दी पहनकर साढ़े चार लाख रुपए की महिला से जेवर की ठगी। देवघर जसीडीह मुख्य पथ पर dumka रेल ओवरब्रिज के पास पुलिस के ड्रेस में आए बदमाशों ने एक महिला को झांसा देकर उससे साढ़े चार लाख रुपए की जेवरात ठगी कर फरार हो गए। घटना के संबंध में नगर थाना क्षेत्र के पुराना मीना बाजार राम जानकी मंदिर मोहल्ला निवासी उषा टिबडेवाल के थाने में तीन अज्ञात लोगों के खिलाफ शिकायत दी गई है। इसकी सूचना पर जसीडीह पुलिस ने घटनास्थल पर पहुंचकर मामले की जांच की। महिला ने बताया है कि वह गुरुवार को जमशेदपुर अपने मायके में शादी समारोह में शामिल होने के लिए जा रही थी। इसके लिए सुबह में अपने घर पर टोटो में सवार होकर जसीडीह स्टेशन ट्रेन के लिए निकली। इसी क्रम में dumka ओवरब्रिज के पास सड़क किनारे तीन लोग खड़े थे। अमित अग्रवाल पर सीबीआई ने दर्ज की प्राथमिकी। कोलकाता के व्यवसायी अमित अग्रवाल व कोलकाता पुलिस के अज्ञात अधिकारियों के विरुद्ध सीबीआई की एंटी क्राइम ब्रांच ने आपराधिक साजिश रचने, पुलिस में झूठी शिकायत दर्ज कराने संबंधित धाराओं में बुधवार को प्राथमिकी दर्ज कर ली है। इस प्राथमिकी के आलोक में सीबीआई दिल्ली की टीम ने आरोपित अमित अग्रवाल के Ranchi व कोलकाता स्थित ठिकानों पर गुरुवार को छापेमारी भी की, जिसमें कई महत्वपूर्ण दस्तावेज मिले हैं, जिसकी जांच होगी।
अवैध खनन में ईडी का नया खुलासा। संताल के क्षेत्र में एक हजार करोड़ के अवैध खनन मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी ने एक नया खुलासा किया है। ईडी ने बताया कि अवैध खनन के रुपए के लेन देन में कोड वर्ड का इस्तेमाल होता था। लाखों के लिए किलो शब्द का प्रचलन था। साहेबगंज के जिला खनन पदाधिकारी विभूति कुमार व निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल के चार्टर्ड अकाउंटेंट सुमन कुमार के बीच एक व्हाट्सएप चैट में भी ईडी ने कई गोपनीय जानकारी जुटाई है। पिछले 11 दिसंबर की एक चैट में विभूति कुमार ने सुमन कुमार को लिखा था कि 20 किलो की डिलीवरी हो चुकी है और बाकी की डिलीवरी इसी हफ्ते हो जाएगी। Jharkhand में सड़क हादसों में मौत का आंकड़ा डरावने वाला। राज्य में सड़क हादसों में मौत का आंकड़ा डरावने वाला है। बीते साल 2022 में राज्य भर की सड़कों पर अड़तीस सौ तिरासी लोगों की मौत हो गई। यह आंकड़ा 2017 से अब तक सबसे अधिक मौत का आंकड़ा है। बता दें, राज्य भर में बीते साल में सबसे अधिक छह सौ पचासी सड़क हादसे Ranchi में हुए। वहीं दूसरे नंबर पर धनबाद रहा है, यहाँ 400 हादसे हुए हैं। तीसरे नंबर पर बोकारो जिला रहा, यहाँ पर बीते वर्ष 333 सड़क हादसे हुए हैं। वैसे तो 2021 की तुलना में 2022 में पूरे राज्य के हर जिलों में मृतकों की संख्या बढ़ी है, लेकिन बोकारो में सबसे अधिक 2022 में तिहत्तर अधिक लोगों की मौत हुई है। Jharkhand के युवाओं को रोजगार से जोड़ने के लिए कौशल विकास अहम। राज्यपाल रमेश बैस ने गुरुवार को राजभवन में आईआईएम Ranchi में फेलोशिप कर रहे विद्यार्थियों को संबोधित करते हुए कहा है कि Jharkhand गरीबी और पलायन से जूझ रहा है। युवाओं को कौशल विकास से जोड़कर और उन्हें रोजगार का साधन देते हुए उनकी गरीबी को दूर किया जा सकता है। कौशल विकास राष्ट्र निर्माण की धुरी है। राज्यपाल ने कहा है कि अक्सर यह देखा जाता है कि प्रशिक्षण प्राप्त करने के उपरांत प्रशिक्षित व्यक्ति रोजगार से नहीं जुड़ पाते हैं और उदासीन हो जाते हैं। आवश्यकता इस बात की है कि उन्हें रोजगार से जोड़ा जाए, उन्हें बैंक लोन के माध्यम से निजी व्यवसाय स्थापित करने में भी मदद किया जाए। बाघमारा विधायक ढुल्लू महतो की बढ़ी मुश्किलें। सरकारी काम में बाधा पहुंचाने के मामले में 9 जनवरी 2023 से जेल में बंद बाघमारा के भाजपा विधायक ढुल्लू महतो को व्यवसायी से 10 लाख रुपए रंगदारी मांगने, रंगदारी के लिए कन्हैया चौहान पर जानलेवा हमला करने और मां गौरा इंटरप्राइजेज के प्रोपराइटर कुमार चौहान पर जानलेवा हमला करने के मामले में न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया है। 13 जनवरी 2023 को पुलिस ने विधायक को इस तीनों मामले में रिमांड करने का आदेश दिया था। अब धनबाद एमपी एमएलए के विशेष न्यायिक दंडाधिकारी संतोषनी मुर्मू और प्रथम श्रेणी न्यायिक दंडाधिकारी एम के इंदवार की कोर्ट ने पुलिस के आवेदन पर प्रोडक्शन वारंट जारी कर जेल प्रशासन को आदेश दिया था कि वह विधायक ढुल्लू महतो को कोर्ट के समक्ष पेश करे।
रेलवे स्टेशनों पर अब पूछताछ के लिए सहयोग करेगा मदद। रेलवे स्टेशनों पर अब पूछताछ करने के लिए जाएंगे तो इंक्वायरी काउंटर नहीं दिखेंगे, इसकी जगह पर अब आपको सहयोग नाम से काउंटर मिलेगा। रेलवे की ओर से इस इंक्वायरी काउंटर का नाम बदलकर सहयोग काउंटर करने का फैसला लिया गया है। इसको लेकर रेल मंत्रालय ने सभी जोनल रेलवे की ओर से आदेश जारी कर दिए हैं। इसकी जानकारी पूर्व रेलवे के आसनसोल डिवीजन के डीआरएम परमानंद शर्मा ने दिया है। बता दें, आसनसोल डिवीजन के डीआरएम श्री शर्मा ने कहा है कि डिवीजन की ओर से भी इसको लेकर डिवीजन की ओर से कार्य शुरू कर दिया गया है। जल्द से पूर्व से डिवीजन अंतर्गत आसनसोल, चितरंजन, जामताड़ा, मधुपुर, जसीडीह समेत अन्य स्टेशनों पर संचालित इंक्वायरी काउंटर का नाम बदलकर सहयोग किया जाएगा। खतियान में त्रुटि से जारी नहीं हो रहा ओबीसी सर्टिफिकेट। गौड़ सेवा संघ का एक प्रतिनिधिमंडल गुरुवार को खरसावां विधायक दशरथ गगई से मिलकर तीन सूत्री ज्ञापन सौंपा है। इसमें कहा गया है कि खतियान में त्रुटि के कारण ओबीसी वन का प्रमाण पत्र जारी नहीं हो पा रहा है। इस त्रुटि को दूर करने की मांग की गई है। कोल्हान के उड़ीसा भाषी गांवों के स्कूलों में उड़िया भाषी शिक्षक व पाठ्य पुस्तकों की कमी के कारण बच्चे अपनी मातृभाषा में शिक्षा ग्रहण करने से वंचित हो रहे हैं। इस कमी को दूर करने की भी मांग की गई है। रामगढ़ के सरकारी भवनों से हटेंगे राजनीतिक पार्टियों के बैनर पोस्टर। रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव को लेकर गुरुवार को जिला समाहरणालय सभा कक्ष में मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के साथ जिला प्रशासन की बैठक हुई। जानकारी देते हुए उप विकास आयुक्त नागेंद्र कुमार सिन्हा ने कहा है कि भारत निर्वाचन आयोग द्वारा रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव के लिए अधिसूचना जारी किए जाने के बाद से पूरे रामगढ़ जिले में आदर्श आचार संहिता लागू हो गई है। बैठक में चुनाव के लिए जारी तारीख और कार्यक्रम समेत बूथों, कुल मतदाताओं, महिला पुरुष मतदाता आदि की जानकारी राजनीतिक दल के प्रतिनिधियों को दी गई। हजारीबाग में समय पर नहीं हो रहा जमीन का म्यूटेशन। उत्तरी छोटा नागपुर का प्रमंडलीय मुख्यालय में ऐतिहासिक शहर हजारीबाग जिले के सभी 16 अंचल कार्यालय के अधीन 200 से अधिक पंचायतों में दाखिल खारिज आवेदन का निष्पादन समय पर नहीं हुआ है। इससे बड़ी संख्या में आवेदक परेशान हैं। वहीं कई आवेदक अंचल कार्यालय का प्रतिदिन चक्कर लगाने को मजबूर हैं। इनका सुनने वाला भी कोई नहीं है। आदमखोर तेंदुए को मारने का आदेश। Jharkhand वन विभाग ने आदमखोर तेंदुए को मारने का आदेश दिया है। तेंदुए को बेहोश करने या पिंजरे में बंद करने का काफी प्रयास किया गया, लेकिन अपेक्षित सफलता अब तक प्राप्त नहीं हुई। लिहाजा वन विभाग ने आदमखोर तेंदुए को मारने का आदेश जारी किया है। आपको बता दें कि तेंदुए ने अब तक चार बच्चों की जान ले ली है। लोग दहशत में हैं। आदमखोर तेंदुए से निपटने के लिए हैदराबाद के प्रसिद्ध शिकारी नवाब शफत अली खान को बुलाया गया है। वे उसे काबू करने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन अभी तक उन्हें कोई खास कामयाबी नहीं मिल सकी है।
dumka में नाबालिग से सामूहिक दुष्कर्म। Jharkhand के dumka में सामूहिक दुष्कर्म की घटना ने एक बार फिर मानवता को शर्मसार कर दिया है। जिला के रामगढ़ प्रखंड में 14 जनवरी की रात गांव में सोहराई पर्व के दौरान छह लोगों ने 14 साल की आदिवासी किशोरी के साथ घिनौनी वारदात को अंजाम दिया। वहीं बीते मंगलवार को नाबालिग की हालात बिगड़ने पर स्वजन ने इलाज के लिए मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भर्ती कराया, तब जाकर मामले का खुलासा हुआ। अधिक रक्तस्राव की वजह से पीड़िता की स्थिति नाजुक बनी हुई है। घटना को लेकर बताया गया है कि पिछले हफ्ते शनिवार को गांव में सोहराई पर्व का समापन हो रहा था। इसी दौरान गांव के कई युवक ने पक्षी का शिकार किया। इसके बाद सभी ने मांस पकाया और शराब का सेवन किया। इसी बीच किशोरी को गांव के ही जर्मन किस्कू, सनातन हेम्ब्रम, अशोक मरांडी उर्फ झारनेट समेत कुछ आदिवासी युवक बहला फुसलाकर गांव से बाहर ले गए, जहां रात भर सभी युवकों ने किशोरी के साथ बारी बारी से दुष्कर्म किया। धन्यवाद।